मुझे नहीं पता था कि तुम लोगों में ऐसा कुछ रिच्वल होता है हाँ पर ये तो करना चाहिए हम हमेशा खाने से पहले अल्ला ताला से प्रेक करते हैं हम ही पहले भगवान को भोग उपाई करते हैं और उसके बाद प्रे करके खाते हैं लेकिन तुमारा भगवान करके काना खekerसे क्लएके वैसे ही यहाँ पर आके खा भी सकता है भगवान का फॉर्म पर्सनल है अगर वो कानों से सुन सकते हैं तो मुझ से आके खा भी सकते हैं उनके कान और मुझ दोनों है शालीनी तुम प्रेनी कलती ही खाना खाने से पले नई लेकिन मेरे चाचा में एक बार कहा था कि हमको वो गॉड ओफ फूड को और फार्मर्स को थांकी बोलना है चाहिए यू मीन अन्रपुर्ण नदेवी और गॉड ओफ फूड येस हमें उन्हें थांक करना चाहिए और साथ में फार्मर्स को भी बट आई विलीव इन वाटरिं दो रोट्स देखो हम हमेशक क्रिएशन को तो अप्रेशेट करते ही हैं लेगे हम क्रिएटर को नअप्रेशेट करना भूल जाते हैं अभी सोचो पानी ना हो, हवा ना हो, उपजाओ मिट्टी या धर्ती मा ना हो तो फार्मर क्या कर लेगा So I believe that we should be thanking the Creator, the Lord who is providing us with all the basic necessities Point अब तुम किस-को थैंक करेगा वैसे भी तुमारे थेतिस करो तो देवी देपता है बताओ, किस-को थैंक करेगा तुम और Shandi, तुम किस God को मानता है मैं ऐसे किसी God को निमानती लेकिन, I think Shiva is a big God See, I am very sorry बत आपने वो बड़े भगवान का स्टोरी तो सना होगा ना जहां वो अपनी मरी हुई वाइफ को शोल्डर लेकर पूरे इंडिया कचका लगा रहा है अब तुम मुझे बताओ जो God अपनी वाइफ के मनने पे ऐसे कॉमन मैं की तरह होता है वो God सकता है क्या? अच्छा, maybe, I don't know much about this story but he's very famous and नौर्प में तो राम जी भी बहुत पेमस है ना उनका स्टोरी तो तुमको पता होगा ना सबको पता है उनकी वाइफ को रावल ले गया था हाँ, पता है अब तुम मुझे बताओ, वो God है वो अपनी वाइफ को भी अकेला नहीं बचा के ला सकता उसको अपनी वाइफ को बचाने के लिए भी वानर सेना की हेल्प चाहिए और उस वानरों को भी तुम पूसता है I am sorry और गीता तुम, तुम कृष्न को मानती हो और वो तो हल लड़की के साथ रासवीला करते रहते थे ऐसा कैसा करेक्टर है God का जिसे हल लड़की से प्यार हो जाता है और वो खुद ड़के अपना जनमिस्तान चोड़कर चले गए थे God को कभी डर लगता है क्या और जिसे खुद डर लग रहा है और तुम लोग की हल प कैसे करेगा शिट यार, इस तुम कॉम्लिकेटे अंधूजिग अधूजिग इस प्रॉब्लम इस कि तुझे पता ही नहीं क्योंकि तुन्हे आज तक शास्त्र ही नहीं पड़े है तो पता कैसे चलेगा कि क्या सही और क्या गलत जन्म कर्मचा मे दिव्यम एवं योबेती तत्वता त्यक्तवा देहम पुनर जन्म नैथी मामेती सो अर्जुना भगवान की लीलाओं को समझना इतना असान नहीं है उसके लिए शास्त्रों का अध्यन करना पड़ता है और वो वी एक प्रमानेक गुरू के अंडर रहके उनकी शरण लेके अब अगर तुमने शास्त्र पड़े होते तो तुमको ये पता होता कि शिवजी ने जो emotions उसमें दिखाएते हैं वो शोक नहीं विरह था विरह विरह दोलो सेवनी होते क्या लेकिन वही रामायन देखते देखते जो आसू निकले न वहीं रामायन देखते जो आसू निकले न लिए और ईसे विरह से हमारा भगवान के पृति फ्रेम बढ़ता है तो जिस तरह से शिवजी ने विरह को दिखाया था उसी तरह राम जी भी सीता मया के जानने के बाद ने बट्टकते होई वह और यही नहीं, सीता देवी इतनी प्योर है ना, कि उन्हें राम जी के लावा कोई टच भी नहीं कर सकता था रावर्ण जिनको लेके गया था वो छाया सीता देवी थी असली सीता देवी तो अग्मी में समा गई थी और वो अग्मी परिक्षा के वक्त बहार आई थी और असिवाप मुखिया बोल रही थी, भगवान राम को अपनी पत्नी को बचाने के लिए वानरों के मतद लेनी पड़ी थी I mean God is all powerful, right? हाँ, I mean वो अकेले भी तो मार सकते थे ना या शालिनी, अगर तुने कभी रमायन पड़ी होती तो तुझे पता होता जब खर और दूशन आये थे, अपने 15,000 ऐसे दानवों के साथ, जो इंसान को खा जाते थे उन सब के साथ राम जी ने अकेले बिला किसी की हेल्प के उन सब के चितरे उड़ा दिये थे अब ऐसे राम के लिए रावन को मारना मुश्किल है क्या? हाँ, लेकिन बाद में वानरों के हेल्प क्यों ली? उनको अपनी सेवा में लगाने के लिए, उनकी ग्लोरिस बढ़ाने के लिए अरे उन्होंनों तो एक छोटी सी गिलैरी तक को अपनी सेवा में लगा लिया था और हम हनुमान ची के पूजा इसलिए करते हैं क्योंकि भगवान तक पहुशने का रास्ता उनके भगतों की सेवा है जब भगवान देखते हैं कि मेरे भगतों का गुडगान हो रहा है या कोई सेवा कर रहा है तो वो बहुत खुश होते हैं जैसे मैं तेरी मॉम के सामने अगर तेरी तारीफ करूँ, तो वो खुश होती है ना? पॉइंट इसी तरह भगवान हमसे खुश होते हैं, जब हम उनके भगतों की सेवा करते हैं, पूजा करते हैं और रही बात 33 करोड देवी देपता की, आसे पांग तो मुझे ये बताओ, what is your favorite genre in movies? psychological thriller और शालमी देवी romantic and comedy exactly जैसे हर किसी का अपने nature के according favorite genre होता है, वैसे ही भगवान ने हर किसी की nature के according व्यक्ति के लिए उसके nature के अनुसार, बेद और पुरान दिया है और उन्ही पुरानों को follow करके लोग अपनी देवी देपता की तरफ attract होते हैं और ये सभी देवी देवता भगवान की ही सेवा कर रहे हैं जैसे रोश्नी के देवता सूर्य देव, हवा के देवता वायू देव, बारिश के देवता इंद्र देव जैसे एक सरकार चलाने के लिए इतनी सारी positions होती हैं वैसे ही इस पूरे ब्रहमान्ट को चलाने के लिए अलग-अलग देवी देवताओं की ज़रुवत पड़ती है तो मतलब वो अपनी position का misuse करेंगे किसी भी लड़की के साथ कुछ भी करेंगे रास लीला करेंगे टॉप इट आसिफा, now you're crossing the line तुझे पता ही क्या है क्रिश्न के बारे में जो लोग बोलते हैं कि क्रिश्न करें तो रास लीला है हम करें तो character लीला है उनको बोलो पहले भागवतम पढ़ ले ठीक रास लीला से पहले भगवान ने गोवर्दन उठाय था उनको पोलो पहले जाके गोवर्दन परवत उठाए पैदा होते ही पूतना को मारा था बच्चे से एक मच्छर नी मारा जाता वेन ही वो स्क्रॉलिंग मुख में ब्रहमांट दिखा दिया था तो अपने मुँ में अपना ये होस्तेली दिखा दे आसिफा क्या तुम जानते हो दुआरका में भगवान श्री कृष्णा की 16,108 रानिया थी और सबके अलग-अलग महल थे और हर एक महल में श्री कृष्णा सबके साथ होते थे एक ही समय पर रोज सारी रानिया कृष्णा से खुश थी और उन सब की जरूरते क्रिश्ना पूरी करते थे क्या किसी नॉर्मल से इंसान के लिए ये सब संभव है आज के टाइम पे तो एक ही नहीं समलती लेकिन उस टाइम सारी रानियां एक दूसरी के साथ खुश थी और उन्हें खुश क्रिश्न रगते थे क्यों? क्योंकि वो भगवान है और रही बात ब्रच की गोपियों के साथ रास दिला करने की तो इतना जान लो कि रास दिला के टाइम पर करोडो गोपियां थी और क्रिश्न पूरे टाइम हर एक गोपि के साथ मौजूद थे और उनके साथ डांस कर रही थे एक टाइम पे करोडों गोबियों के साथ ये सब बहुत डीप ली लाये हैं और ये सब तभी पता चलेगी जब साधूं के संख में रहे के शास्तरों को पढ़ा जाएगा हवा में तीर चलाने से या सुनी-सुनाई बातों को यकीन करने से और रही बात अपने भक्तों को बचाने की तो भगवान ने तो अपने भक्त परिक्षित महाराज को गर्ब में बचाया पांच साल के प्रहलाद महाराज के लिए नरसिंग अवतार लेकर आए और उनको बचाया यहां तकी हो अपने गुरुदेव सांधी पानी मुरी की बेटे को मरने के बाद वापस लाए और उनको जिन्दा किया I'm really impressed यार Hindu होते वे भी मुझे facts पता ही नहीं थे नेरे parents न मुझे कभी इन सब चीजों के बार में बताया ही नहीं हां, parents की तो गलती है लेकिन हम भी तो वही कर रहे है जो और उने किया We're not learning about our culture, not reading रमायर, महभारत और भगवर्णीता आजकल तो यह सब कुछ रीट करना बहुत easy भी है and everything is available on our phones and the problem is that we don't want to learn और इसलिए हमें कोई कुछ भी बोलता है और हम उसे मान लेते हैं और अपने belief को चेंज करने के लिए ready हो जाते है Actually मैं बता है किसी का heart transform करना है तो प्यार से करो, ज्यान से करो पैसे और तलवार से नहीं और अब बारी आपकी है अगर आप भी चाहते हैं कि कोई एडा गेडा नत्तु गेडा अगर आपको कुछ भी ना बोल जाए आपका बेवकूफ ना बनाए तो जाए जाए और अपने कल्चर के बारे में जानिए ग्रंथ पढ़िए और अपने बच्चों को भी पढ़ाए जाकर इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करिए ताकि कोई और लड़का या लड़की इस केरला स्टोरी का शिकार ना बने और हाँ इस वीडियो को लाइक करें